हेलो दोस्तों मैं खिमू स्वागत करते हूं अपने यूटूब चैनल टीकमगड पीजन्स में आई होप आप सब बढ़ी आउंगे और आपके पाल तू जानवर भी तो गाइस आज की जो वीडियो होने वाली है जो भाई सुरुआत में कभूतर पाल लें पालने की सोच रहे हैं आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आयो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्लेस कर ले ताकि जो भी वीडियो निकल के आये वह आप तक पोस्ट सके चलिए गाइस वीडियो को करते हैं सुरू तो गाइस जैसे काफी कि हमें भी कबूतर पाल ले ठीक है तो और वो सोच रहे कि यार हम कबूतर पाले और शुरू में दो कबूतर लाएं या कितने लाएं तो आप दो कबूतर से भी आप अपना सौक कर सकते हैं जी आ दोस्तो जैसे काफी भाई अभी नए नए आ रहे हैं और वो सोच रहे कि हम लगा ये लो जी कबूतर और जाओ पालो पता चले आपको दोनों मेल दे दिये या दोनों फीमेल दे दिये तो वो तो लड़ते रहेंगे आप बोलोगे यार पता नहीं कैसे कबूतर दे दिये ये तो दिनवाल लड़ते रहते हैं मैं क्या करूँ तो ऐसा नहीं करना ठीके ग पास जाना है और आपको बोलना है कि भीया हमें कभूतर पालना है और आप हमें एक male और एक female दे दो ठीके गाइस क्योंकि अगर आप दोनों male लेके आ जाओगे और आप रखोगे तो वो 100% लड़ेंगे ही लड़ेंगे तो आप बोलोगे यार पता नहीं कैसे कभूतर दे दी यह तो लड़ते ही रहते है तो आपको ऐसा नहीं करना आप उनसे पूरी अच्छी जानकारी से बोले कि भीया ऐस करना हूं कि आप पैसो के चक्तर में हमें दोनों male दे दो या दोनो फीमेल दे दो तो ऐसा नहीं करना है आप उनको समझाओगे वह समझ जाएंगे कि हाथ है तो वासले लेया ओगे एक male और एक female और उनको क्या करना है कि आप उनके पर बान्दे या catch कर दे पर को काट दे और तीन-चार दिन के अंदर ही जब तीन-चार दिन हो जाएं उनको फिर उनके पर निकाल दे चालिस दिन के बाद उनके पर प्रोपर तरीके से आ जाते हैं और वो अपना घर पहचानने लगते हैं तो यह थी आज की छोटी सी वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें और हमारे चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही इंफॉर्मिटी वीडियो मैं लाता रहूंगा इसी चैनल पर चलिए गाइस मिलते हैं अगली नेक् ुर्मिटी बाता रहे चैनल पर चैनल पर हमारे इस बाले आपको टुर्मिक करें लापको टूंगा गया उजिए।